हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और मैं रंजना अपने चैनल पे आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं लेकर आई हूँ करेला और प्याज की सब्जी। इसे भुजिया भी बोलते हैं, पर सब्जी भी बोल सकते हो, भुजिया भी बोल सकते हो, पर ये बनता बहुत ही अच्छा है। बच्चों को तो ये पसंद नहीं आता है, पर ये सब्ज़ी ऐसी है ना, इतनी टेस्टी बनी है ना कि सबको पसंद आएगी। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई में ऑयल चढ़ा दिया है, जीरा, जीरे का तड़का डाल दिया है, हल्दी डाल दिया है। करेले को मैंने पहले से ही काट के धो के रख दिया था ताकि इसका पूरा पानी निकल जाए और ये पूरे अच्छे से सूख जाए। सूख जाता है उसके बाद इसमें ना इसको भुनने में ज़्यादा आसानी होती है बिना पानी के। तो ये मैंने करेला इसमें डाल दिया है और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी तेल में। फिर जो प्याज कट करके रखा था ना वो मैं इसमें डाल दूँगी और उसको भी थोड़ी देर के लिए ढक दूँगी। और ये दोनों को मैंने ढक दिया है। अब ये दोनों अच्छे से सिक गए हैं, मतलब भाप से ये पकने लगे हैं अच्छे से। और आंच को मैंने धीमा ही रखा है ताकि ये अच्छे से पके। और तेज़ आंच रहेगा ना तो ये नीचे से जल जाएगा, पकेगा नहीं। तो इसलिए शुरू में इसके लिए आंच कम ही रखना है। और जब पकना शुरू हो जाए ना, भुन जाए अच्छे से, आ, मतलब पक जाए, उसके बाद आप आंच को तेज़ कर सकते हो। तो लहसुन, मिर्ची, नमक, गरम मसाला, ये सब कुछ मैंने इसमें डाल दिया है और डाल के अच्छे से चला दूँगी। और आधा ये सब्ज़ी मेरी पक गई है और अभी आधी पकनी बाकी है, तो इसको मैं अच्छे से चलाते रहूँगी ताकि ये तली में पकड़े ना। और ये नीचे बिल्कुल भी पकड़ा नहीं है और सब्ज़ी अच्छे से मेरी इसमें थोड़ी सी मैंने चाट मसाले आधे चम्मच डाला है और ये मतलब प्याज डाला है मैंने इसमें ना, तो मतलब ये सब्ज़ी उतनी ज़्यादा कड़वी नहीं है, इसकी वजह से मैंने चाट मसाला इसमें डाल दिया है ताकि उसमें भी खट्टापन होता है। और ये सब्ज़ी मेरी भुन गई है एकदम बढ़िया से। और ये जितना पकेगी ना, जो भी आपने तेल डाला है ना इसमें ज़्यादा, मतलब करेले की सब्ज़ी में वैसे तेल तो ज़्यादा फ्राई करने में लगता है, पकड़, मगर ये जब पक जाता है ना तो ये पूरा तेल छोड़ देता है। तो ये मेरा पूरा जितना भी मैंने तेल डाला था ना सब साइड हो गया है, मतलब निकल गया है तेल। और ये सब्ज़ी मेरी पक के एकदम अच्छे से तैयार हो गई है। तो करेले का भुजिया मुझे बहुत पसंद है और मेरे हस्बैंड को भी बहुत पसंद है, बच्चे नहीं खाते हैं, पर ये सब्ज़ी बहुत यम्मी बनी है, रोटी के साथ, पराठे के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो आप लोग एक बार इस मेरे तरीके से बना के देखना। और वीडियो पे अगर चैनल पे नए हो ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊँ आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन चला जाए। और वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। और वीडियो को सबसे ज़रूरी चीज़ है फुल वॉच करना प्लीज़, उसकी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि वीडियो को बिना देखे ही आप लोग लाइक और कमेंट मत कर दिया करो प्लीज़। आगे भी ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आया करूँगी, तो प्लीज़ उसके लिए आप लोग मुझे सपोर्ट करिए, प्यार दीजिए अपना, वीडियो को फुल वॉच कीजिए। Thank you.